इश्यारी नमगा ये काम करते हैं शनी देव और शनी देव ही आपको आपके कर्मों का फल देते हैं वो सजा भी देते हैं उसके बारे में हम आपको बताएंगे लेकिन सबसे पहले जानगे शनी देव को प्रसंद करने के उपाए शनी प्रसंद तो जग प्रसंद शनी रूठे तो जग रूठा शनी देव की क्रूर दिश्ट से कोई नहीं बचा शनी देव के दंडे से कोई नहीं छूटा पापियों को दंड देते हैं शनी देव दुष्टों का दंभ तोडते हैं शनी देव शनी के न्याय का है अलग तरीका हर राशी पर है शनी का प्रभाव किसी को यश किसी को अपियश देते हैं शनी सुनने में ये थोड़ा धरावना लगता है लेकिन यहीं सच है कि शनी खुश तो यश्वान बनाते हैं शनी नाराज तो अपियश देते हैं शनी के न्याय का अलग अलग तरीका है दुष्टों के साथ सक्त होकर पेश आते हैं शनिदेव और उनको अपियश देकर न्याय करते हैं वहीं सज्जनों को यश्वान बना कर वर्दान देते हैं शनिदेव शनि से जुड़े यश और अपियश के चर्चा हम आगे करेंगे लेकिन आप सबसे पहले ये जानना चाहते होंगे कि शनि की पूजा अर्चना किस तरह से की जाए जिससे वो प्रसन्न हो जाए और उनका अशिरवाद आपको मिल जाए तो सबसे पहले आपको बताते हैं शनि को प्रसन्न करने के लिए किस तरह से पूजा अराधना करनी है शनी को प्रसन्य करके व्यक्ति जीवन के कश्टों को कम कर सकता है साथ ही करियर और धन के मामलों में भी सफलता पा सकता है शनीदेव की पूजा अगर समझकर और साथनी के साथ की जाए तो तुरन फलदाई होती है सवाल यहां यह उठता है कि शनी को प्रसंद करने के रास्ते क्या है आखर किस तरह से शनीदेव को प्रसंद किया जा सकता है या फिर उनकी पूजा अर्चना के विधे विधान क्या है तो चलिए हम आपको शनीदेव की पूजा के विधान समझाते हैं शनिवार के दिन पहले शिव जी या शुरे कृष्ण जी की उपासना करें उसके बाद शाम को शनिदेव के मंतरों का जाप करें पीपल के व्रिक्ष की जड़ में जल डालें उसके बाद व्रिक्ष के पास सरसों के तेल का दीपब जलाएं किसी गरीब व्यक्ति को एक विला का भोजन जरूर करा हैं इस दिन भूल कर भी तामसिक आहार ग्रहन ना करें शनिदेव को प्रसन्य करने के लिए उनकी पूजा आर्चना करना ही सर्वश्रेष्ट तरीका है लेकिन इस पूजा आर्चना में कुछ सावधानियों पर ध्यान देना बहुत जरूरी है चलिए हम आपको उन सावधानियों के बारे में बताते हैं शनिदेव की पूजा शनि की मूर्ती के समक्षना करें शनि के उसी मंदिर में पूजा आराधना करनी चाहिए जहां वो शिला के रूप में हो प्रतीक रूप में शमी या पीपल के व्रिक्ष की आराधना करनी चाहिए शनिदेव के समक्ष दीपक जलाना सर्वश्रेष्ट है लेकिन तेल उडेल कर बरबाद नहीं करना चाहिए जो लोग भी शनिदेव की पूजा करना चाहते हैं उनको अपना आचरण और द्यभार अच्छा रखना चाहिए जोतिशी शनिदेव को प्रसंद करने के कुछ खास मंत्र भी बताते हैं जोतिशी कहते हैं कि इन मंत्रों के जाब से शनिदेव को जल्दी प्रसंद किया जा सकता है। चलिए हम आपको उन मंत्रों के बारे में बताते हैं जो शनिदेव को प्रसंद कर देते हैं। जोतिशी मामते हैं कि ये कुछ मंत्र बहुत चमतकारी होते हैं। इन मंत्रों के जाब से शनिदेव को जल्दी प्रसंद तो होते ही हैं, अपने भक्तों की सब ही मुरादें पूरी करते हैं। लेकिन शनि सतकर्म करने वाले लोगों के लिए जुतने अच्छे हैं, बुरे कर्म करने वालों के लिए उतने ही सख्त। और शनी के न्याय करने का तरीका तो बिलकुल ही अलग होता है वो अलग-अलग राशी के लोगों को यश और अप्यश दे कर सम्मानित और अप्मानित करते हैं इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे आप हमारे साथ बने रहे हैं तो इस तरह से आपने जाना कि शनी देव को खुश करने के लिए क्या किया जाना चाहिए वैसे सजन लोगों या कहें कि ऐसे लोग जो अच्छे कर्म करते हैं उन्हें कुछ नहीं होगा लेकिन जो लोग गलत कारे करते हैं उसमें लिप्त रहते हैं या जिसका व्यवार अच्छा नहीं होता उन्हों को शनी अप्यश देकर सजा देते हैं और आपको हम ये भी बता दें कि शनी देव जोतिश में मौजूद अलग-अलग राश्चियों को अलग-अलग हिसाब से यश और अप्यश देते हैं चलिए हम आपको इसके बारे में बताते हैं शनिदेव को प्रसन्य करने की उपायों के बारे में तो हमने आपको बताया लेकिन आपको ये जानकर थोड़ा डर महसूस होगा कि शनिदेव जब नाराज होते हैं तो आपको बदनाम करके आपको सजा देते हैं जोतिशी मानते हैं कि जोतिश में मौझूद बारह राशियों पर शनि का प्रभाव अलग-अलग रूप में पढ़ता है चलिए हम आपको शनि का अलग-अलग राशियों पर पढ़ने वाले प्रभावों के बारे में खास तोर पर बताते हैं सबसे पहले शुरुवात करते हैं बारह राशियों में पहली राशी मेश राशी की शनि मेश राशी पर अलग-असर दिखाते हैं इस राशी में शनि का सीधा संबंध नाम और यश्च से होता है शनि की थोड़ी भी खराब स्थिती अपियश का करण बनती है शनिवार को किसी निर्धन व्यक्ति को कुछ न कुछ धन का दान जरूर करें इससे अपियश से बचाब होगा ब्रिश राशी के लोगों पर भी शनि का लगसर पड़ता है इस राशी में शनि का सीधा संबंध अपियश से नहीं होता लेकिन शनि अपियश के समय को लंबा कर देते है शनिवार को शनि के वैदिक मंतर का 108 बार जाप करें कुछ राहत मिलेगी मिथुन राशी के लोगों पर असर की बात करें तो इस राशी के लोगों को शनि यश भी देते हैं और मुकदमे बाजी से अपयश भी देते हैं शनी की साड़े साती या धाया में ये स्थिती अक्सर आ जाती है शनिवार को शनी की शिला पर तेल जरूर अर्फित करें करक राशी पर भी पड़ता है शनी का असर इस राशी के लोगों को शनी आमतोर पर अपयश नहीं देते लेकिन जब अपयश का कारण बनते हैं तो कारावास भी दे डालते हैं शनिवार को काले जूते, काले कपड़े इनका तान करें इससे अपयश और कारावास से बच सकेंगे सिंह राशी के लोग भी शनी के प्रभाव से प्रभावित होते हैं वैसे सिंह राशी के लोगों को शनी अप्यश नहीं देते लेकिन व्यक्ति को ऐसा काम करने को मजबूर कर देते हैं जिससे अप्यश मिले ये मामला आमतोर पर प्रेम प्रसंगों का ही होता है शनिवार को शाम में सरसों के तेल का दीपक जरूर जलाएं कन्या राशी के जातकों पर भी शनी का गहरा असर पड़ता है कन्या राशी के लोगों को शनी जीवन में बहतरी देते हैं लेकिन शनी का संबंध अगर मंगल के साथ हुआ तो अपयश मिलने की संभावना बढ़ जाती है शनिवार को शनी देव के विधिवत आरती जरूर करें तो इस तरह से हमने आपको शनी के अलग-अलग राशियों पर पड़ने वाले असर के बारे में बताया हमने आपको शनी देव को खुश करने के उपाय भी बताएंगे धर में हम बात कर रहें शनी देव और उनके असर के बारे में ये तो आपने जाना ही कि शनी देव अच्छे लोगों के साथ अच्छे और बुरे लोगों के साथ सक्त है ऐसे में शनी देव किस तरह से शुरुवाती छे राशियों को यश या प्यश दे कर सजा और वर्दान देते हैं यह हमने आपको बता दिया चलिए अब वक्त हो चला है बाकी बची राशियों के बारे में बताने का शनी का हर राशिय पर अलग अलग असर पड़ता है जोतिश में मौझूद शुरुवाती छे राशियों पर शनी किस तरह से ऐसर डालते हैं यह हमने आपको बताया हमने आपको बताया कि कैसे अलग अलग राशियों के लिए शनी यश और अपयश का कारण बनते हैं और साथ ही हमने आपको ये भी बताया कि कैसे आप शनी के इन प्रभावों से बच सकते हैं। अब बाकी बची छे राशियों पर पढ़ने वाले शनी के प्रभावों की बात कर लेते हैं। पर ये जान लेते हैं कि शनी की वजह से इन राशियों को यश मिलता है या अपयश तुला राशी की बात करें तो तुला राशी के लोगों को शनी आमतोर पर अपयश नहीं देते हैं लेकिन जरूरत पढ़ने पर अपयश से बचाते भी हैं अगर नियमित रूप से शनिदेव की आराधना की जाए तो अपियश की नौबत ही नहीं आएगी शनिवार को शनी मंत्र का खुब जाब करें और उनका आभार व्यक्त करें बात अगर व्रिष्चिक राशी के जातकों की करें तो व्रिष्चिक राशी के लिए शनी जरा भी कमजोर हुआ तो अपयश देगा ही आमदोर पर नौकरी और काम की मामलों में इन पर अपयश लगता है शनीवार को खाने पीने की चीज़ों का दान करें धनुराशी पर भी शनी का गहरा असर होता है धनुराशी के लोगों पर शनी वाणी पर सीधा असर डालते हैं इसलिए अकसर वाणी और सोभाव इनके अपयश का कारण बनती है शनी भार को सरसों के तेल का दीपक जलाएं और शनी प्रतिमागी परिक्रमा करें मकर राशी के जातकों पर भी शनी का असर पड़ता है मकर राशी के लोगों के लिए शनी अपयश का कारण नहीं बनता लेकिन अगर सूर्य का संबंध शनी से बन जाए तो अपयश का कारण बन जाता है शनिवार को शनिदेव के वैदिक मंत्रों का खुब जाप करें कुम्भ राशी पर शनी मिला जुला असर डालते हैं कुम्भ राशी चुकि शनी की काफी प्रिय राशी है इसलिए शनी अपयश नहीं नेते लेकिन ऐसे लोग किसी की परवाह नहीं करते इसलिए बराबर मात्रा में यश अपयश मिलता रहता है शनिवार को शनीदेव का सरसों के तेल से अभुशेख करें बात अगर मीन राशी की करें तो मीन राशी के लोगों को शनी अपयश दे सकता है यहां शनी व्यक्ति के बारे में जूठी सूचनाओं से अप्यश देता है शनी बार को काले बस्त्र, जूते और छाते का दान करें कुल मिलाकर शनी का हर राशी पर अलग-अलग असर पड़ता है और वो राशियां जिनके लिए शनी अप्यश का कारण बनते हैं उनके लिए शनी को प्रसंद करने के कुछ उपाय भी हमने सुझाएं जो तिशी मानते हैं कि इन उपायों को करने से आपसे शनी देव प्रसंद होंगे और आपको यश कीरती देंगे वो आपके लिए आप्यश का कारण नहीं बनेंगे धर्म में आज के लिए बस इतना ही, कल फिर हाजर होंगे धर्म में एक नए विशे के साथ, अब तक के लिए हमें दीजो जाज़त, नमस्कार कुछ से राज़त, विए तक के लिए हमें उयाद ।